सह जमा, आपको महने के साथ दिन ये अभिहास करना है चार तारिख, आठ तारिख, बारा तारिख, सोला तारिख, भीस तारिख, चोबीस तारिख, अठाइस तारिख साथ दिन महने के यानि इन दिनों पर आपको अपनी activities में कुछ पाठ रोकना है जैसे आज का दिन मैं फ्रूट पर जीने वाला हूं फ्रूट के अलावा कुछ नहीं खाऊंगा पानी और फ्रूट तो आपने एक दिन क्या किया कोई चीज को सहजम कहा या आप कहेंगे आज मैं शब्द का उपयोग नहीं करूँगा किसी को बोलना होगा नहीं मैंने किया हाँ ये हुआ ये कार्य हुआ तो कितना मैं को अवाइड कर सकते तो आवेरनेस रहेगी आज मैंने ये intention लिया है तो आज मैं कम खाना खाने वाला हूँ कोई उपवास का नहीं रख पाता है तो आज हमेशा के दिनों से कम बोजन लेने वाला हूँ या आज मौन वरत का पालन करने वाला हूँ या आज कम बात करने वाला हूँ नॉर्मल डेस से कम बात करने वाला हूँ या आज शुगर बिलकुल नहीं लेने वाला हूँ, मीठा आज बिलकुल नहीं खाने वाला हूँ, या आज नमक कम खाने वाला हूँ, हर एक अपने एसाब से देखे, क्या वो intention ले सकता है, ये सहजम, सहन, छिलता आपकी बढ़ाता है, सब्र बढ़ाता है, और शुक्र आप शुक्रिया कहते हो, शुक्रिया, धन्यवाद देते हो, धन्यवाद, तो ये प्रक्टिस आपको करनी है, सहजम डेज जो हैं, मेहने के साथ, इससे आपका धीरज बढ़ने वाला है, आपने ठाना और आप कर रहे हैं, कर रहे हैं, तो और जब आप खाना खाने बैठो, जब भूक समाप्त हो जाए, आप होश में, होश में खाना खाओ, वरना हम खाली पेट को खाना देते हैं, सेल्फ को खाना ही नहीं देते, सेल्फ का खाना क्या है, होश, सेल्फ का खाना है होश टैग, ये होश टैग है, हैस्टैग नहीं है, ये होश टैग है, ये विश्व विश्वास से निर्मान होता है, विश्वास, ये चार उंगलिया हैं न, जब हम ऐसे रखते हैं, हैस्टेग, आपको दिखती है, ये धीरच की मुद्रा करके आपको याद दिलाएगी, आप होश में खाना खाओ, तो सेल्फ को भी खाना मिलेगा, और जैसे लगे भूख खतम होई सेजम, उसके बाद एक निवाला भी नहीं खाना है, खाने के बाद जो फ्रूट बगर खाते हो, खाओ, पाचक वजर जो है, मगर आपने उदेर स्टॉप किया, ये होश बढ़ाने के लिए अती आवशक है, धीरच बढ़ाने के लिए अती आवशक है, ऐसे प्रियोग करना जारी रखो, और कहां पर सेजम का उपचारेंगे जव अती मनोरण्यों में करेंगे, अती मनोरण्यों में चले जाते हैं, अती मनोरण्यों या अस्षथ मनोरण्यं करना है जासे परसन शुरूं कि आफमिनट देखता हूं, तो जब आप ये कर रहे हो ना अचाना के Chair फिर दिने दिने मोबेल रखोगे और उपर देखोगे धन्यवाद भोष आ गया भोष से बड़ी और कोई चीज नहीं है अवेरनेस ही अधियात्मा है भोष से अवेगखोगे